देखो पहले अपने 4.2 का थोड़ा सा बेसिक कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर अपने क्वेश्चंस कर लेते हैं, ठीक है। तो 4.2 के बेसिक के अंदर सबसे पहले अपने बात करते हैं, इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ है अपने पास। चैप्टर 4 जो है अपने पास वो कौन सा डिटर्मिनेंट है। डिटर्मिनेंट को क्या कहते हैं हिंदी में? saarnik। 4.1 तो सिंपल थी जिसके अंदर डिटर्मिनेंट फाइंड करनी थी, saarnik ज्ञात करना था। 4.2 में अपने पास क्या है, प्रॉपर्टी की हेल्प से डिटर्मिनेंट फाइंड करनी है या कुछ प्रूफ करना होता है। तो पहली प्रॉपर्टी बताओ क्या है। पहली प्रॉपर्टी को वैसे तो अपने कहते हैं घुमा दो, ठीक है, शॉर्ट नेम रख रखे हैं मैंने, वैसे याद रख लेना। पहली प्रॉपर्टी क्या है, घुमा दो। घुमा दो का मतलब क्या है कि जैसे आपको कोई एक डिटर्मिनेंट दे रखी है, जैसे ये 4 6 3 2, इसकी वैल्यू क्या आ रही है अगर आप फाइंड करो तो, 4 2 जा 8, 3 6 जा 18, पीछे माइनस होता है ना, चार दूनी आठ हो गया, पीछे माइनस, फिर तीन छः अठारह, माइनस का 10 आ गया। अगर तुम इसको घुमा दो, घुमा दो का मतलब है अगर ये जो डिटर्मिनेंट है इसका ट्रांसपोज करो, यानी इसके रो के कॉलम बना दो, अब आप इसकी वैल्यू फाइंड करो, चार दूनी आठ, छः तीन अठारह, अब भी क्या है माइनस दस है। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या कहती है कि घुमाने पर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। प्रॉपर्टी फर्स्ट क्या कहती है, अगर आप किसी डिटर्मिनेंट का ट्रांसपोज फाइंड करते हो, ठीक है, और फिर उसका डिटर्मिनेंट कर लेते हो तो भी वैल्यू क्या रहेगी, हमेशा सेम रहेगी। डिटर्मिनेंट होती क्या है, कोई भी matrix है दो इंटू दो की या तीन इंटू तीन की, ठीक है, उससे रिलेटेड जो एक डिजिट होती है उसको उसकी क्या कहते हैं, डिटर्मिनेंट कहते हैं। आगे बात समझ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है कि डिटर्मिनेंट क्या होता है। जो डिटर्मिनेंट या जो saarnik होती है ना, हमेशा डिटर्मिनेंट या जो saarnik होती है, कोई भी matrix होती है और वो matrix कैसी होनी चाहिए, स्क्वायर matrix ही होनी चाहिए। या तो वो होनी चाहिए दो इंटू दो की, या वो होनी चाहिए तीन इंटू तीन की। तुम्हारे सिलेबस में इतना ही है, या दो इंटू दो की या तीन इंटू तीन की। तो इससे रिलेटेड जो आपको एक डिजिट मिलेगी उसको आप ऐसे मॉडुलस वाले साइन के अंदर रखोगे, ठीक है। तो ये जो डिजिट है जो अपनों ने ये निकाली है इसको क्या कहते हैं, डिटर्मिनेंट कहते हैं। इसको डेल से भी मेंशन करते हैं और इसको ऐसे भी लिखा जाता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए matrix है ये। आगे बात समझ, तो पहली प्रॉपर्टी समझ गए कि किसी भी matrix की जो डिटर्मिनेंट फाइंड करते हो अगर आप उसको ट्रांसपोज करके फाइंड करोगे तो भी वो सेम रहेगी, ठीक है। सेकंड प्रॉपर्टी पढ़ो बुक के अंदर, सेकंड पढ़ो प्रॉपर्टी।
बोलना second property.
If any two rows or columns of a determinant are interchanged, then sign of determinant change.
हाँ जी, देखो बच्चों सेकंड प्रॉपर्टी को मैंने एक सिंपल सा नेम दिया, चेंज कर दो। बस इतना वर्ड याद रखो, चेंज कर दो। चेंज कर दो का मतलब है, जैसे मैं एक डिटर्मिनेंट के बारे में बात करता हूँ, वही फोर टू ये ले लिया मैंने, फोर एट थ्री टू। अपने बात करते हैं कि इसकी डिटर्मिनेंट कितनी आई, फोर टू जा एट, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, कितना आ गया, माइनस के सोलह आ गए। चेंज कर दो का मतलब है कि अगर आप कोई भी दो रो आपस में चेंज करते हो ना, रो को एक दूसरे से रिप्लेस करते हो, या कोई भी दो कॉलम आपस में रिप्लेस करते हो, तो डिटर्मिनेंट का जो सिंबल है ना या जो साइन है वो चेंज हो जाएगा। जैसे ये माइनस का सोलह है ना, अगर मैं आर वन और are to को आपस में चेंज कर दूं, जैसे देखो ये मैं are to तो ऊपर ले गया और आर वन नीचे ले आया, तो अब इसका देखो साइन क्या आएगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर माइनस फोर टू जा एट, ये प्लस का सोलह आ गया। तो सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अगर आप किसी डिटर्मिनेंट के अंदर या तो रो को आपस में चेंज करोगे, कोई भी दो रो को या कोई भी दो कॉलम को आपस में चेंज करोगे, तो डिटर्मिनेंट का साइन क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा या अपोजिट हो जाएगा। ऐसे तीन इंटू तीन के अंदर भी होता है। जैसे थ्री इंटू थ्री की मैंने एक matrix लिखी, ठीक है, इसका डिटर्मिनेंट क्या आ रहा है अपने पास, देखो one minus two plus three, determinant find करना आता है ना, वन के रिस्पेक्ट ये गया ये गया, जीरो को फाइव से करेंगे जीरो, फिर क्या रह जाएगा ओनली माइनस वन, माइनस फॉर्मूले में होता है ना। टू की रिस्पेक्ट ये गया ये गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी माइनस टू एटीन, थ्री के रिस्पेक्ट ये गया ये गया, फोर वन जा फोर, वो तो जीरो हो जाएगा। तो ये कितना आ गया, माइनस का वन माइनस का थर्टी सिक्स प्लस का ट्वेल्व, माइनस का थर्टी सिक्स प्लस का ट्वेल्व माइनस का ट्वेंटी फोर, और ये माइनस वन माइनस का क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। ठीक है, अगर आप इसके अंदर कोई भी दो रो आपस में चेंज कर दो या दो कॉलम भी चेंज कर दो, जैसे मैं सी वन और सी टू को आपस में चेंज कर देता हूँ, देखो सी वन और सी टू को ऐसे लिखते हैं रिप्लेसमेंट को, दोनों तरफ एरो लगाना होता है। ये सी वन तो लिख दिया मैंने टू जीरो वन और ये वन फोर टू और ये थ्री वन फाइव। तो बच्चे अपना इसके डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं, टू के रिस्पेक्ट आएगा, फिर वन के रिस्पेक्ट माइनस का, और फिर थ्री के रिस्पेक्ट। 4.1 में आप टू इंटू टू और थ्री इंटू थ्री दोनों की डिटर्मिनेंट फाइंड कर चुके हो 4.1 में। तो इसका कॉलम गया, रो गई, फोर फाइव जा ट्वेंटी माइनस टू एटीन, कॉलम गया, रो गई, ये तो जीरो हो गया और ये माइनस वन, ये गया ये गया, ये जीरो और ये माइनस फोर, ये थर्टी सिक्स आ गया, ये प्लस का वन आ गया और ये माइनस का ट्वेल्व आ गया। Thirty seven minus
Twenty five.
25। पहले माइनस का आया था, अब प्लस का आ गया। देखो ये कौन सी प्रॉपर्टी है, सेकंड है, चेंज कर दो, ठीक है। थर्ड प्रॉपर्टी पढ़ो कौन सी है,
यदि एक सारणी की कोई दो पंक्ति
कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम आइडेंटिकल हो, यानी सेम हो, एक जैसे दिखाई दे, तो उसका आंसर क्या आता है, जीरो आता है हमेशा। तो थर्ड प्रॉपर्टी को याद करने का इतना सा तरीका है, इतना वर्ड याद रखो, थ्री सेम जीरो। यानी तीसरी प्रॉपर्टी क्या कहती है कि कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम सेम दिखे तो उसका आंसर हमेशा जीरो आएगा, ठीक है। जैसे अपने बात करते हैं वन टू वन टू, ये सेम है, मैंने दो इंटू दो की ले ली, ठीक है, इजी रहता है। ये देखो दो एकम दो माइनस दो एकम दो, क्या हो गया, जीरो हो गया। यहाँ पे जीरो होने का रीज़न क्या था कि आर वन और are to आपस में क्या है, इक्वल है, तो थर्ड प्रॉपर्टी लग गई। ये आपने डायरेक्ट कह सकते थे by P three property R one और are to equal है तो इसका डिटर्मिनेंट क्या है, जीरो होगा। आगे बात समझ, तो ये है प्रॉपर्टी थर्ड। प्रॉपर्टी फोर्थ बोल,
If each element of row or column of a determinant is multiplied by a constant k, then its value gets multiplied by k.
देखो कोई भी डिटर्मिनेंट है आपके पास, जैसे ये थ्री फोर वन टू है, एक डिटर्मिनेंट है, ठीक है। इसका आंसर निकालो पहले, थ्री टू जा सिक्स, फोर वन जा फोर, कितना आ गया, टू आ गया। वो कह रहा है प्रॉपर्टी फोर्थ में, प्रॉपर्टी फोर्थ को याद रखने का शॉर्ट है के मल्टीपल वर्ड याद रख लो बस, के मल्टीपल इतना वर्ड याद रखो, के मल्टीपल। के मल्टीपल का मतलब है कि अगर आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम को किसी एक डिजिट से मल्टीप्लाई करते हो तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू भी उतने ही मल्टीपल हो जाएगी। जैसे इसकी जो आर वन है, अगर बच्चों मैं कहूँ कि मैं आर वन को पाँच से गुना करना चाहता हूँ, आर वन को फाइव आर वन कर दिया, तो डेल क्या लिखूँ पहले, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौके बीस, ये सेम। अब अपने इसका आंसर फाइंड करते हैं, फिफ्टीन टू या थर्टी और ये ट्वेंटी है गया, तो thirty minus twenty we have got ten. तो देखो पहले डिटर्मिनेंट टू आ रही थी, जब आर वन को फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना मल्टीपल होगी, ये भी फाइव टाइम्स होगी ना, फाइव मल्टीपल होगी। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है, फोर्थ प्रॉपर्टी, ठीक है। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या थी, घुमा दो। सेकंड प्रॉपर्टी क्या थी, चेंज कर दो, ठीक है, साइन चेंज हो जाएगा। Third property three same zero, fourth property के मल्टीपल, फिफ्थ प्रॉपर्टी पढ़ो, फिफ्थ, फिफ्थ प्रॉपर्टी पढ़ो।
If some or all elements of a row or column Of a determinant are expressed as sum of two or more terms, then the determinant can be expressed as sum of two or more determinants.
हाँ देखो फिफ्थ प्रॉपर्टी के लिए एक वर्ड याद रख लो, स्प्लिट कर दो या तोड़ दो, ऐसे अपने इस वर्ड को याद रख सकते हैं। वो कहता है कोई भी अगर डिटर्मिनेंट है, अगर वो ऐसे लिखी हुई है one plus two, one plus three, one plus four, three four six, one two nine, ये मैंने जो one plus two, one plus three, one plus four इसलिए लिख के दिखाया आपको ताकि आपको समझ आ जाए। यहाँ पे वो वन की जगह कोई भी और वेरिएबल भी यूज कर सकता है या कोई अदर आर्बिट्रेरी कांस्टेंट यूज कर सकता है, जैसे के, एम, एन, पी कुछ भी यूज कर सकता है। अब मैं तुमको इससे सिखाने की कोशिश करूंगा। वो कह रहा है कि ये जो वन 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 है ना, जो सेम है उसके साथ तो अलग कर लो, और जो बाकी रह गया ना, जैसे two three four, three four six, nine two one, वो कहता है यहाँ से जो आपके पास डिटर्मिनेंट मिली है ना, वो इन दोनों के अलग-अलग डिटर्मिनेंट के टोटल के बराबर ही होगी। यानी वो कह रहा है कि अगर आपके पास कोई डिटर्मिनेंट है जो दो के सम में, सम की फॉर्म में लिखी हुई है, उसकी कोई भी रो या कोई भी कॉलम, तो उसको अगर आप स्प्लिट करके अलग-अलग सोल्व कर लोगे ना, तो उनका लास्ट में जो टोटल करोगे वो भी डिटर्मिनेंट के बराबर ही आएगा। जैसे अगर मैं इस वन की जगह के वर्ड यूज कर लेता, के यानी के कोई आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, तो अपने के के साथ तो अलग कर लेते और वो जो डिजिट्स हैं उनके साथ अलग कर लेते और फिर दोनों को सोल्व कर लेते, फिर अपना क्या आ जाता, आंसर आ जाता। समझे बात को? तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है? फिफ्थ प्रॉपर्टी है, स्प्लिट कर दो। और सिक्स्थ प्रॉपर्टी जो है बच्चों, वो वही प्रॉपर्टी है जो हमने एक्सरसाइज 3.4 में ऑपरेशंस लगाए थे ना matrix के ऊपर।
Reaction
बस अब ये याद रखो कि डिटर्मिनेंट में जब अपने मेथड अप्लाई करते हैं, ऑपरेशन लगाते हैं, 3.4 में हमने क्या सीखा था कि जब रो पर ऑपरेशंस लगा रहे हैं तो रो पे ही लगाना है, पंक्तियों पे लगा रहे हैं तो पंक्तियों पे, स्तंभों पे लगा रहे हैं तो स्तंभों पे, यानी कॉलम पे अप्लाई कर रहे हैं तो कॉलम पे। लेकिन डिटर्मिनेंट में आप कुछ भी कर सकते हो, रो में लगा रहे हो ऑपरेशंस तो बीच में कॉलम पे भी लगा सकते हो। क्यों लगा सकते हो? इसका रीजन है प्रॉपर्टी फर्स्ट कि अगर आप घुमा दो तो कोई फर्क तो पड़ता नहीं, तो रो पे लगाओ या कॉलम पे कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं डिटर्मिनेंट पे। ये ऑपरेशंस किस लिए यूज करते हैं? ताकि अपने आंसर जो है इजीली आ जाए और जल्दी आ जाए, इसलिए अपनों ने ये इतनी प्रॉपर्टी सीखी है। जैसे अपने फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं 4.2 का, देखो बोल 4.2 का फर्स्ट क्वेश्चन,
X A
मेरे को एक बुक दे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है अपने पास X Y Z A B C X plus A Y plus B और जेड प्लस में सी ये मैंने लेफ्ट हैंड साइड लिख ली, ठीक है। हमें प्रूव करना है कि ये किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। एक तो ये लिख लिया, दूसरा क्वेश्चन भी लिख लेता हूँ साथ के साथ। A minus B, B minus C, C minus A, B minus C, C minus A, A minus B, C minus A, A minus B, B minus C. ये भी मैंने लेफ्ट साइड ही लिखी है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, हमें प्रॉपर्टीज आती है छः की छः, ठीक है। तो इसके अंदर देखो मैं फिफ्थ प्रॉपर्टी लगाता हूँ। फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है, स्प्लिट कर दो। तो ये जो एक्स वाई जेड के साथ तो अलग कर लेता हूँ इसको, ठीक है, और
A B C के साथ
ए बी सी के साथ मैं क्या कर लेता हूँ, अलग कर लेता हूँ। अब इन दोनों डिटर्मिनेंट को आप ध्यान से देखो, आपको क्या इनमें कुछ सेम दिख रहा है? ये देखो इसमें सी वन और सी थ्री क्या है, सेम है। इसमें सी टू और सी सी थ्री क्या है, सेम है। कॉलम फर्स्ट कॉलम थर्ड के बराबर है, कॉलम सेकंड कॉलम थर्ड के बराबर है। तो कौन सी प्रॉपर्टी लगी यहाँ पे, पी थ्री प्रॉपर्टी लगी। पी थ्री प्रॉपर्टी क्या कहती है, थ्री सेम जीरो। तो इसका आंसर भी जीरो आ गया, इसका आंसर भी क्या आ गया, और ओवरऑल ये क्या हो गए, जीरो हो गए। समझ गए बात को। यहाँ पर देखो ध्यान से, यहाँ पर अपने पी सिक्स प्रॉपर्टी लगाते हैं। पी सिक्स का मतलब है अपने इसमें कुछ कैलकुलेशन करके देखते हैं। पी सिक्स प्रॉपर्टी क्या कहती है कि आप ऑपरेशन लगा सकते हो कोई भी। तो मैं आर वन, are to और आर थ्री तीनों को प्लस करता हूँ। देखो इस आर वन के अंदर आर वन में are to और आर थ्री प्लस करता हूँ तो क्या बना देखो, ए माइनस बी में ये तीनों प्लस करोगे तो मैं एक एलिमेंट आपको निकाल के दिखाता हूँ, A minus B plus B minus C plus C minus A. तो देखो सी से सी कट गया, बी से बी कट गया, ए से ए कट गया, यानी ये सारा क्या हो गया, जीरो हो गया। तो ऐसे ये भी क्या हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, जीरो, और बाकी क्या रह गया, सेम। डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी है कि कोई एक रो जीरो है तो वो सारी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि अगर अपने इसके रिस्पेक्ट इसको एक्सपेंड करेंगे तो सारा का सारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसलिए ये देखो प्रॉपर्टी की हेल्प से हमने इसको इजीली फाइंड कर लिया। अगर अपने इसका यहीं से एक्सपेंड करते तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद इसका थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन है देखो, two three five seven eight nine sixty five seventy five eighty six, ठीक है। और फोर्थ भी इसके साथ लिख देता हूँ, one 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 B C C A A B A B plus C, B C plus A, C A plus B. Left side लिखी है दोनों की मैंने। अब आपको दिमाग लगाना है इसके अंदर कि इसको कैसे सॉल्व करें। देखो डायरेक्ट एक्सपेंड कर सकते हो, ये तो डिजिट के अंदर है, डायरेक्ट एक्सपेंड भी कर सकते हो, लेकिन क्वेश्चन में लिखा है कि डायरेक्ट एक्सपेंड नहीं करना, विदाउट डायरेक्ट एक्सपेंडिंग इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपको क्या दिमाग लगाना है, आता है क्या?
Same term common.
65 को आप क्या लिख सकते हो, पहले तो दिमाग लगाओ, क्या लिख सकते हो? नाइन इंटू एट प्लस में, या नाइन इंटू सेवन प्लस में टू लिख सकते हो ना, 63। मुझे पता है कि ये जो है ना 63 प्लस टू है, ये क्या है 72 प्लस थ्री है, समझ रहे बात को?
हाँ यस
ये क्या है 81 प्लस फाइव है प्लस थ्री, ये नाइन इंटू नाइन प्लस में क्या आ गया फाइव, ठीक है। अब देखो ध्यान से, फोर्थ प्रॉपर्टी कहती थी कि के से मल्टीप्लाई कर सकते हो आप, अगर मल्टीप्लाई कर सकते हो तो डिवाइड भी कर सकते हैं, तो वो मैं प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा, अभी नहीं यूज़ करूँगा, पहले थोड़ा सा इसको स्प्लिट करता हूँ। देखो फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है, टू थ्री फाइव अलग कर लो, सेवन एट नाइन किसके साथ, इसके साथ, nine into seven, nine into eight, nine into nine, ठीक है, plus two three five, seven eight nine और टू थ्री फाइव। आगे बात समझ। अब देखो ये जो नाइन है ये कॉमन आ रहा है, आ रहा है ना, तुमको नेक्स्ट स्टेप में लेना है, मैं यहीं पे इसको कॉमन लेके दिखाया तो ये नाइन आ गया कॉमन आ गया, सी थ्री से कॉमन ले लिया, आप बकायदा लिखोगे यहाँ पे taking nine common from C three, ठीक है। अब जैसे ही कॉमन लिया वैसे ही तुमको कुछ फील हो रहा है यहाँ पे कि सी टू और सी थ्री सेम है, ये देखो ये दोनों कॉलम सेम है, यहाँ पे क्या सेम है, सी वन और सी थ्री सेम है, तो कौन सी प्रॉपर्टी लगी, पी थ्री।
C one
पी थ्री कहती है कि इसका आंसर जीरो आएगा, तो नाइन इंटू जीरो प्लस में ये तो जीरो हो ही गया, तो ये ओवरऑल क्या हो गया जीरो, ठीक है। अपने को एक्सपेंड नहीं करना पड़ा, विदाउट एक्सपेंडिंग अपने पास आंसर आ गया। अब यहाँ पर आपको दिमाग लगाना है, ठीक है। तो पहले इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, one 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 B C C A A B, A B plus में ए सी, बी सी प्लस में ए बी और फिर ए सी प्लस में बी सी, ठीक है। अब इसको अलग अलग नहीं करेंगे, अब पहले एक दिमाग लगाएंगे कि अगर ये वाला स्टेप इसमें प्लस हो तो क्या बना, A B plus B C plus A C. ये वाला स्टेप अगर इसमें प्लस हो तो भी क्या बनेगा, A B plus B C plus A C. ये वाला स्टेप अगर इसमें प्लस हो तो भी क्या बनेगा, A B plus B C plus A C. इसका मतलब पहले अपने इनको प्लस कर लेते हैं, यानी हम क्या करते हैं सी थ्री के अंदर सी थ्री में क्या प्लस कर देते हैं, सी टू। इधर जो होता है ना सबसे पहले वही लिखना होता है। दिस मीन्स सी थ्री के अंदर ऑपरेशन लग रहा है और जिसमें ऑपरेशन लग रहा है उसी में चेंजेस होंगे, बाकी दोनों सेम लिख दो। कॉलम फर्स्ट कॉलम सेकंड में कोई ऑपरेशन नहीं है तो सेम। अब ये क्या बन गया, A B plus B C plus में A C, A B plus B C plus में A C, A B plus B C plus में ए सी। लेकिन तुम यहाँ से समझे कि ये जो तीनों है सेम है, तो तीनों सेम है तो कॉमन आ सकते हैं, ठीक है। Taking A B plus B C plus A C from common from C three, ठीक है। तो बच्चों ये अगर मैं कॉमन ले लूँ
No zero one
तो बाहर आ गया A B plus B C plus में ए सी और यहाँ पे रह गया वन वन वन, ठीक है, कॉमन आ चुका है। तो अब पी थ्री प्रॉपर्टी क्या कहती है, क्योंकि तुमको सी वन और सी थ्री सेम दिख रहे हैं ना, सी वन और सी थ्री आइडेंटिकल है, सेम है, इसका मतलब ये दोनों सेम हो गए, तो पी थ्री प्रॉपर्टी कहती है कि इसकी डिटर्मिनेंट क्या आएगी, जीरो आएगी। तो ये जो A B plus B C plus A C है, जब जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आई बात समझ? आसान क्वेश्चन है, प्रैक्टिस चाहते हैं बस ये। इसके बाद देखो, इसके बाद जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो ट्राई कर लेना, हो जाएगा। कैसे करोगे फिफ्थ क्वेश्चन? फिफ्थ क्वेश्चन में है ना, पहले आपको प्लस करना पड़ेगा सभी को, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ेगा फिफ्थ क्वेश्चन। मैं आपको बताता हूँ, देखो लेफ्ट हैंड साइड लिख रहा हूँ फिफ्थ के अंदर, बुक में देखो सभी, B plus C, C plus A, A plus B, Q plus R, R plus P, P plus Q, और फिर है Y plus Z, Z plus X, X plus Y. जो आपको प्रूफ करना है ना उसको देख लो ध्यान से। तो इसके अंदर बच्चों सबसे पहले आपको बाहर टू चाहिए, टू चाहिए ना, टू कैसे बनेगा देखो, इनको अगर अपने प्लस कैसे करें, कॉलम प्लस करें या रो प्लस करें, रो प्लस करनी पड़ेगी, डबल हो रहे हैं ना ये, देखो ध्यान से, बी और B two B two C two A बन जाएगा ना। ये जो अपने ऑपरेशन लगा रहे हैं ये कौन सी प्रॉपर्टी है, सिक्स्थ प्रॉपर्टी है, ठीक है। आर वन में are to और आर थ्री प्लस करेंगे तो ये डबल हो जाएंगे, two A plus B plus C, ये भी क्या हो जाएगा two P plus Q plus R, और ये टू एक्स प्लस वाई प्लस में जेड। समझे बात को? अब ये वाला same C plus A R plus P और Z plus X, A plus B P plus Q और एक्स प्लस में वाई।
ये जो टू है बच्चों, ये अपने को बाहर चाहिए तो मैंने कॉमन निकाल लिया इसको, ये आ गया कॉमन, समझे बात। अब आपको दिमाग लगाना है, दिमाग क्या लगाना है कि सबसे पहले आपको यहाँ पे जो आपके पास are to है इसके अंदर देखो क्या लिखा हुआ है आंसर में, बी लिखा हुआ है क्या, देखो बी लिखा हुआ है, इसका मतलब उसने इसको इसमें से माइनस की है, are to में से आर वन माइनस करेंगे तो बी बचेगा सिर्फ, और यहाँ पर सी होगा, यानी आर थ्री में से भी क्या किया है, आर वन माइनस किया है।
ठीक है।
तो अपने ये दो प्रॉपर्टी लगाते हैं, कौन सी, R two tends to R two minus R one, R three tends to R three minus R one. ये कौन सी प्रॉपर्टी है, पी सिक्स प्रॉपर्टी अप्लाई हो रही है, बाहर वाला तो टू एज इट इज, हमने आर वन में कोई चेंज नहीं किया, तो A plus B plus C, P plus Q plus R, X plus Y plus Z, ठीक है। अब इसमें से ये माइनस करेगा ना, सी प्लस ए में से ये जब जाएगा तो माइनस का बी बचेगा, यहाँ पे माइनस का क्यू माइनस का वाई माइनस का सी माइनस का आर माइनस का जेड, सही बात है। Are to और आर थ्री दोनों में से माइनस वन कॉमन लेने पर, taking common minus one from R two and R three, तो बच्चों यहाँ से भी माइनस आ गया कॉमन और यहाँ से भी माइनस कॉमन आ गया, तो वो क्या हो जाएगा, वैसे ही प्लस हो जाएगा, ठीक है। ये हमने माइनस कॉमन क्यों लिया, क्योंकि हमारे आंसर में माइनस नहीं है इसलिए, ठीक है। अब हमारे आंसर में तो यहाँ पे A plus B plus C भी नहीं है, यहाँ पे क्या ए है, यहाँ पी है और यहाँ एक्स है, तो आपको पता ही चल रहा होगा कि अब क्या करना है, कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी कि आर वन में से अगर आप क्या माइनस कर दो, are to और आर थ्री माइनस कर दो, यानी A plus B plus C में से बी और सी घटा देंगे तो ए बच जाएगा ना, तो क्या बनेगा ये, अब बाहर वाला तो टू एज इट इज, अगर ये प्रॉपर्टी लगाओगे आर वन में से ये दोनों घटाने हैं, यानी A plus B plus C में से बी और सी गया तो क्या रह गया ए, इधर क्या रह जाएगा पी, इधर क्या रह जाएगा एक्स, और बाकी दोनों में कोई प्रॉपर्टी नहीं लगी तो ये अपना सेम आ गया और यही आपका आंसर है। आई बात समझ? तो इस तरीके से ये फिफ्थ क्वेश्चन होगा। पहले प्लस करो, टू कॉमन लेके आओ, फिर आप क्या करो are to में से आर वन और आर थ्री में से भी आर वन माइनस कर दो, फिर दोनों के जो माइनस आए थे वो कॉमन आ गए, फिर हमें यहाँ पे A plus B plus C नहीं चाहिए, हमें सिर्फ ए चाहिए, तो आर वन में से are to और आर थ्री क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो। आगे बात समझ?
सर माइनस बाहर आया तो।
माइनस कॉमन लिया।
यहाँ से माइनस आया और यहाँ से भी तो माइनस आया था, तो minus one into minus one plus का वन हो गया था वो, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन कर सकते हो आप, ठीक है, ट्राई कर लेना, हो जाएगा। सेवन्थ क्वेश्चन देखो, सेवन्थ क्वेश्चन में आपको डिटर्मिनेंट दे रखी है minus A square A B A C B A minus का B square B C C A C B minus का सी स्क्वायर। ये डिटर्मिनेंट है अपने पास। हमें प्रूव क्या करना है, four A square B square C square, ये प्रूव करना है, ठीक है। बिल्कुल आसान है, आपको इस क्वेश्चन में दिमाग लगाना है कि क्या कॉमन आ रहा है। देखो, taking common
A B C
A from
हाँ
C one, C one से सी टू से बी
सी थ्री से सी
और C from C three, common आ रहा है ना। आर वन और are to are three से भी आ रहा था, वहाँ से भी ले सकते हैं अपने, ठीक है। लेकिन पहले ये ले लेते हैं C one C two C three से, तो बाहर ए बी सी आ गया, क्या रह गया, माइनस ए बी सी और यहाँ पे ए माइनस बी सी, यहाँ पे रह गया बच्चों ए बी माइनस सी। अब फिर से, अब R one R two R three से कॉमन आ रहा है, taking common A from
हाँ
R one, B from R two, C from R three. तो बच्चों बाहर ए बी सी है, ए बी सी और आ गया तो क्या बन गया, A square B square C square, बाकी क्या रह गया, minus one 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 minus one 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 minus one, ठीक है, आगे बात समझ। अब क्या होगा, अब आप इसमें कोई ऑपरेशन अपनी मर्जी से लगाना चाहो तो लगा सकते हो। जैसे मैं कॉलम वन और कॉलम टू को प्लस करना चाहता हूँ, ऐसा क्यों करना चाहता हूँ, इसके पीछे रीज़न है, मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जीरो बने, जिससे मुझे एक्सपेंड करना बहुत आसान हो जाए। तो अगर ये कॉलम इसमें प्लस होगा तो ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, तो बाहर वाला तो A square B square C square as it is. अब देखो माइनस वन और ये प्लस वन क्या हो गया, जीरो, वन और माइनस वन क्या हो गया, जीरो, वन और वन क्या हो गया, टू, बाकी सेम लिख दो, one minus one one, वन वन माइनस वन, ठीक है। अब हम इसको एक्सपेंड कर देंगे। हम पूरे क्वेश्चन में एक बार एक्सपेंड जरूर कर सकते हैं लास्ट में ले जाकर। तो हम सी वन के रिस्पेक्ट एक्सपेंड करेंगे इसको, क्योंकि सी वन में सबसे ज़्यादा जीरो है ना, तो एक ही डिजिट के रिस्पेक्ट एक्सपेंड करना पड़ेगा हमको। तो बाहर वाला तो A square B square C square as it is, ये टू है, टू के रिस्पेक्ट करोगे तो कॉलम गया रो गई, वन इंटू वन वन, फिर माइनस फॉर्मूले का minus one into one minus one, इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का वन, तो ये टू टू जा फोर हो गया, तो ये बन गया four A square B square C square, और यही आपको प्रूव करना था। आई बात समझ? तो इस तरीके से अपने इस क्वेश्चन को करते हैं, एक बार देख लो इसको ध्यान से।
सर पहले अगर आर वन से कॉमन ले लेते तो सेकंड स्टेप में सी वन से ले लेते।
हाँ, फिर कॉलम से लेने होते। पहले स्टेप में अगर आप रो से ले रहे थे तो बाद में कॉलम से ले लेते, एक ही बात है। आ गया समझ? अब बच्चों इसके बाद वाले जो क्वेश्चंस है ना, या ये क्वेश्चन या इसके बाद वाले जो क्वेश्चंस थे, इन सभी में हमको क्या करना होता है कि थोड़ा दिमाग लगाना होता है कि अभी कौन से ऑपरेशंस लगेंगे। और वो कैसे पता चलता है कि एक बार आप सारे के सारे कर लोगे ना, या एक बार आप देख लोगे सारे के सारे कि कैसे किए जाते हैं, फिर आपको ऑटोमेटिक ऑपरेशंस लगाने आ जाएंगे। जैसे मैं एट्थ का आपको फर्स्ट करवाता हूँ, लेफ्ट हैंड साइड लिखता हूँ एट्थ के फर्स्ट की। ये बच्चों one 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 A B C A square B square C square, ये हमारे पास डिटर्मिनेंट है। और इसकी राइट हैंड साइड में क्या प्रूफ करना है, A minus B, B minus C, C minus A. सबसे पहले बात करते हैं, जब भी आपको कॉलम के अंदर वन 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 दिख जाए तो आप हमेशा ये दो प्रॉपर्टी साथ में लगाया करो, R one tends to R one minus R two और R two tends to R two minus R three, R one minus R two, R two minus R three, ठीक है। इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये हो जाता है कि जब भी वन वन होता है तो वो दो जीरो बन जाएंगे इन दोनों ऑपरेशन से। कैसे बनेंगे देखो, एक में से एक गया, R one minus R two का मतलब क्या है, इस आर वन में से ये are to minus करें, एक में से एक गया, ए में से बी गया, ए स्क्वायर में से बी स्क्वायर गया,
Zero A minus B square minus B
एक में से एक गया, R two minus R three कर रहा हूँ, बी में से सी गया, और ये B square minus C square, one C C square, ठीक है।
B minus
अब बच्चों इसके अंदर आपको दिमाग लगाना है कि कौन सी आइडेंटिटी लग रही है। ये ए माइनस बी, ये A square minus B square क्या होता है, A plus B
A minus
A minus B, ये B plus C, B minus C, C C square. अब आप देखो कि क्या कॉमन आ रहा है, क्या आर वन से ए माइनस बी कॉमन आ रहा है? आर वन में ये रहा ए माइनस बी, ये रहा, क्या जीरो के साथ ए माइनस बी है? है। मल्टीप्लाई में तो है ही, मान लो मल्टीप्लाई में है, क्योंकि कॉमन लेना आसान हो जाएगा। कुछ बच्चे सोचते हैं कि जीरो के साथ कुछ नहीं है, तो ए माइनस बी बच्चों इन तीनों के पास है। कॉमन लेने का मतलब होता है डिवाइड करना। जैसे यहाँ से आप ए माइनस बी कॉमन लोगे तो इसके अपॉन में चला जाएगा, अपॉन में चला जाएगा तो भी रहेगा तो जीरो ही। यानी हमने क्या कॉमन लिया, मैं बोल देता हूँ, आप लिख लेना, taking common A minus B from R one, B minus C from R two. तो ये जब दो स्टेप अपने बच्चों कॉमन लेंगे तो बाहर क्या आ गया, A minus B, B minus C, ये आ गया। और रिमेनिंग क्या रह गया, आर वन में zero one A plus B, zero one B plus C, और आर थ्री से कुछ कॉमन नहीं है तो सेम। अब आप ध्यान से देखो कौन सी रो या कौन सा कॉलम है जिसमें दो जीरो दिख रहे हैं आपको, दो जीरो सी वन में दिख रहे हैं ना, तो जिसमें दो जीरो दिख जाए उसके रिस्पेक्ट एक्सपेंड कर दिया करो, हमेशा प्रसार कर दिया करो। तो सिर्फ वन के रिस्पेक्ट ही करना पड़ेगा, ये दो के रिस्पेक्ट तो वैसे ही जीरो हो जाएगा, तो बाहर वाला तो सेम, और इसके रिस्पेक्ट करोगे तो ये कॉलम गया, ये रो गई, क्या रह गया, one into B plus C, B plus C, फिर माइनस ए प्लस बी, तो इन दोनों के साइन चेंज हो जाएंगे, और माइनस बी से प्लस बी कैंसिल हो गया, क्या रह गया हमारे पास, A minus B, B minus C और सी माइनस ए, और यही आपका आंसर है, यही आपको प्रूव करना था।
C minus
तो आई बात समझ, अपने कैसे आइडेंटिटीज अप्लाई करते हैं, प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, ठीक है। एक और करवाऊं,
सर यहाँ पे वन के साथ एक्स कर देते तो हो जाता।
यहाँ पे करते हो तो जाता, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड बहुत हो जाता, तुमसे कॉमन नहीं लिए जाते, ऐसा नहीं बनाया जाता तुमसे, ठीक है।
फॉर्मूला
कर तो देते तुम यही एक्सपेंड, तुम यहाँ भी कर सकते हो, ठीक है, लेकिन एक बार एक्सपेंड करने के बाद तुमको यहाँ तक पहुँचना होगा, और जो तुम्हारे लिए थोड़ा बहुत नामुमकिन हो जाएगा, ठीक है।
हाँ वन वन वन।
एक और करा देता हूँ, एट्थ का सेकंड, बाकी पढ़ लेना, स्कूल के अंदर थोड़ा बहुत टाइम तो मिल ही जाएगा। एट्थ का सेकंड जो है लेफ्ट हैंड साइड है इसकी, one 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 A B C, और इधर स्क्वायर नहीं है क्या,
क्यूब है। नहीं
इधर नहीं है कुछ।
इधर A cube B cube C cube ये है। तो प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था, कॉलम के अंदर वन वन आए थे, तो हमने R one minus R two, R two minus R three किया था। यहाँ पर क्या है, रो के अंदर वन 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 आया है, तो आप ये ऑपरेशन लगाया करो, C one minus C two, C two minus C three. इससे फायदा क्या होगा कि दो जीरो बन जाएंगे।
एक में से एक गया, ए में से बी गया, ए क्यूब में से बी क्यूब गया, A cube minus B cube, एक में से एक गया, B minus C, B cube minus C cube, और ये वन सी सी क्यूब।
A minus B
अब तुमको आइडेंटिटी आनी चाहिए A cube minus B cube की, सुना दो क्या होती है बता।
A cube plus B cube minus three A square.
ये नहीं होती, ये होती है A minus B, A square plus B square plus A B, ठीक है, और इसकी हो जाएगी B minus C, B square plus C square plus B C, और ये सेम का सेम, ठीक है। अब क्या है, ध्यान से देखो, सी वन में से ए माइनस बी कॉमन आ रहा है ना, सी वन से ए माइनस बी और सी टू से
B minus
बी माइनस सी उभयनिष्ठ लेने पर या टेकिंग कॉमन, ठीक है। तो क्या बन गया, ए माइनस बी और बी माइनस सी तो आ गया बाहर, इधर रह गया जीरो वन और A square plus B square plus A B, zero one B square plus C square plus में बी सी और वन सी सी की क्यूब, ये रह गया। तो तुमको अब जीरो किसमें दिख रहे हैं सबसे ज़्यादा, आर वन में, पहली रो के अंदर। तो expand with respect to R one ऐसे लिखा जाएगा, या हिंदी में लिखोगे आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर। तो बाहर वाला तो सेम ए माइनस बी और बी माइनस सी तो सेम आ गया, अंदर क्या रह गया, इसके रिस्पेक्ट करेंगे तो कॉलम गया रो गई, तो ये रह गया B square plus C square plus B C में से माइनस क्या करना है ये, क्योंकि ये इससे मल्टीप्लाई होगा ना, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और ए बी। जब माइनस किया तो इसके साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कट गया, हमें इसको कहाँ तक पहुंचाना है, जो हमारा आंसर है, ठीक है, वहां तक पहुंचाएंगे इसको। तो देखो दिमाग लगाओ, ये सी स्क्वायर और ये ए स्क्वायर है जो माइनस का, इनको साथ में लिखो पहले, और ये बी सी और ये माइनस ए बी, इसमें प्लस का बी कॉमन ले लो, क्या रह गया इधर सी और इधर माइनस का ए, क्योंकि हमें सी माइनस ए बी तो चाहिए आंसर के अंदर। ये ए माइनस बी, ये बी माइनस सी, इस C square minus A square में तुम आइडेंटिटी लगा सकते हो, C plus A C minus A लगा सकते हैं ना, ये B into C minus A as it is, A minus B B minus C, और ये सी माइनस ए दोनों में है तो कॉमन आ गया, और रिमेनिंग क्या रह गया बताओ, देखो सी प्लस ए रह गया और बी भी रह गया, यानी मैं A plus B plus C लिख सकता हूँ ना, लिख सकता हूँ। तो अब देखो क्या बन गया ये answer, A plus B plus C पहले लिख दिया, फिर क्या लिख दिया ए माइनस बी ये वाला, फिर बी माइनस सी और फिर सी माइनस ए। तो ये क्या आ गया अपना आंसर आ गया, और यही हमें प्रूफ करना था। आगे बात समझ। तो इस तरीके से एट्थ क्वेश्चन तक तो कंप्लीट हो गए।